दोस्तों Shiba Inu को अगर हम देखें तो बाईस इक्कीस के लेवल पर जा चुका है। बिटकॉइन को अगर देखें तो सड़सठ हज़ार के लेवल पर जा चुका है। उधर देखें तो हाल्विंग को हुए 20 अप्रैल से लेकर दो महीने होने को आए हैं अगली इस 20 तारीख के दिन। और इधर देखें तो मीम कॉइन से जिस टाइप से एक्सपेक्टेशन थे वैसा वैसा एक्सपेक्टेशन पूरा होता हुआ नहीं दिख रहा है। क्रिप्टो मार्केट में अन्य सभी कॉइन बिटकॉइन के पीछे है, इसलिए हर कॉइन में यहाँ पर डमाडोल की स्थिति है। मार्केट ने वैसा जो परफॉर्मेंस हमने बनाया था एक्सपेक्ट वैसा नहीं दिया। तो क्या यार Holders के लिए ये सबसे क्रूशल टाइम है और Holders निराश हो रहे हैं? ट्रेडर्स के लिए कोई संभावनाएं क्रिप्टो मार्केट में बची अथवा नहीं बची है और क्या चल रहा है मार्केट में, हर कोई जानना चाह रहा है कि आखिर हो क्या रहा है और क्या स्थिति निर्मित हो रही है। क्या आगे भविष्य में कभी मार्केट प्रॉफिट देगा अथवा नहीं देगा या फिर केवल ऐसे ही घुमाता रहेगा, क्योंकि काफ़ी Holders यहाँ पर बर्बाद की स्थिति में हो रहे हैं। हालांकि ये बात पूरी तरीके से सत्य नहीं है कि बर्बाद की स्थिति में है, वो ज़रूर है जिन लोगों ने btc या फिर Shiba Inu या फिर अन्य कॉइन को हाई पर ख़रीदा है और आज उस स्थिति में वो कहीं ना कहीं लॉस में है। यहाँ पर अगर हम मार्केट को देखें तो मार्केट एक तरीके से इसी टाइप से बिहेवियर करता आया है और करता रहेगा। मार्केट को कभी समझ नहीं पाया जा सकता है क्योंकि मार्केट को एक तरीके से बड़े प्लेयर्स यहाँ पर कंट्रोल करते हैं। अगर आपको मार्केट को समझना है तो सबसे पहले उन बड़े प्लेयर्स का जो माइंडसेट है वो पढ़ना पड़ेगा। वो क्या चाहते हैं एक्चुअल में, अगर उनके हिसाब से आप मार्केट में बड़े हो तो ही यार यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो आप निकाल सकते हैं और कहीं ना कहीं मार्केट से बड़ा प्रॉफिट दे ले सकते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ तो जो मार्केट है ना उसमें आप लोगों के लिए डेली बेस पर, मंथली, वीकली बेस पर प्रॉफिट निकालने का जो टाइम है ना वो है नहीं, क्योंकि मार्केट में आप उस बड़े प्लेयर्स की जितना पैसा लगा नहीं सकते और उनकी जो स्ट्रेटजी है वो अगर सब पढ़ लेंगे तो फिर तो यार सभी मार्केट से पैसा बना लेंगे, फिर वो कैसे बनाएंगे। तो आपको क्या है, मार्केट से लॉन्ग टर्म में ही खेलना चाहिए। अगर आप शॉर्ट टर्म में खेलेंगे तो वो लॉस होना है और बर्बाद होना तय है। यहाँ पर आप अगर समझिए थोड़ी देर के लिए, क्रिप्टो मार्केट में आपने किसी भी कॉइन को ख़रीदा, चाहे बड़े बड़ी कॉइन हो, मीम टोकन हो या फिर कोई सी भी कॉइन हो। अगर आप सोचिए कि एक हाई प्राइस जब मार्केट बढ़ने लगता है उस प्राइस पर आप ख़रीद लेते हैं। अब मार्केट को तो गिराना है उनको, क्योंकि अभी कोई वजह नहीं है मार्केट को ऊपर ले जाने की, तो मार्केट तो गिरेगा। अब आप क्या है, बरसाती मेंढक है, जब मार्केट बढ़ता है उस बीच खरीदने जाते हैं।
और मार्केट गिरता है वहीं से जहां पर आप खरीदते हैं, तो ऑब्वियसली नुकसान होता है। क्योंकि बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आपकी तरफ से आते हैं, एक बंदे कहते हैं कि सर मैं जब ख़रीदता हूं तब से ही मार्केट गिरना चालू होता है, मुझे shiba inu ने अभी तक लॉस ही दिया है। अब भाई shiba inu कभी भी शॉर्ट टर्म के लिए होती नहीं कॉइन, मैं कभी भी प्रेफर नहीं करता कि आप शॉर्ट टर्म के लिए इस कॉइन में ट्रेड करें, लॉन्ग टर्म के हिसाब से ही आप खेलें तो ज़्यादा सेफ रहोगे। दूसरे एक बड़े बंदे कहते हैं कि सर मैं तो यार यहाँ पर बर्बाद हो गया, ज़्यादातर Holders जो मेरे परिचित में हैं सब बर्बाद हो रहे हैं। अब बर्बाद होने का पीछे रीज़न यही है, मार्केट जब बढ़ता है ये लोग पैसा लगाते हैं और फिर ये पैसा ऐसा रहता है इनका जो इनको ज़रूरत पड़ती है उस पैसे की। अब भले ही फिर मार्केट गिर रहा हो या फिर किसी भी स्थिति में हो, इनको बेचना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। अब जब ये बेचेंगे तो फिर इनको लॉस में बेचना पड़ेगा और इनको लॉस हो जाएगा। तो ऐसे नहीं खेला जाता है यार गेम। गेम को अगर ऐसे खेलोगे ना तो Holders का बर्बाद होना तय है। मार्केट के कुछ नियम है, मार्केट में मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट के साथ अगर आप आगे बढ़ोगे ना तभी यहाँ से कुछ कर पाओगे, अन्यथा आप लोगों के लिए मार्केट बड़ा नहीं है, बना नहीं है। क्योंकि देखिए अगर हम मार्केट की बात करें तो ये तो छोड़ो, बहुत वोलेटाइल वाला मार्केट है क्रिप्टो का। तो शेयर मार्केट में अगर आप इस टाइप से घुसोगे तो पैसा नहीं बन पाओगे, नहीं बना पाओगे। तो ये तो क्रिप्टो मार्केट है, इसमें तो आप एक्सपेक्टेशन रख ही नहीं सकते, क्योंकि इसमें आप लोगों के लिए गुंजाइश गलती की है ही नहीं। अगर आपने एक गलती करी, आपने पूरा तरीके से पैसे का बड़ा लॉस कर दिया, क्योंकि यहाँ पर कोई स्टॉप लॉस लगता नहीं है। अगर आपको गेम खेलना है ना तो गेम आपको ऐसे खेलना है कि आपको लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाओ। अब अगर देखो आप प्राइस इस लेवल पर है, इस लेवल पर बाइंग पोजीशन सबसे अच्छी बनती है। अब आपने ख़रीद लिया है, अब आपको तब तक नहीं बेचना है जब तक कि आप इसको एक साल या उससे ज़्यादा होल्ड नहीं कर लेते, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट कभी भी दो साल से पहले या एक साल से पहले प्रॉफिट देता ही नहीं है, ये देखने में आया है। वो अलग बात है कि मार्केट कभी बढ़ गया हो, लेकिन अगर आप देखोगे तो खुद shiba inu दो साल से एक ही रेंज में फंसा था, तो समय लगता है यहाँ पर। btc को अगर खुद देख लो तो btc बहुत लंबे टाइम तक एक लेवल पर फंसा था और नीचे ही नीचे जा रहा था, नीचे ही नीचे जा रहा था, यहाँ से फिर मार्केट बढ़ना चालू हुआ है। तो मार्केट में समय दो, समय दोगे तभी पैसा बना पाओगे। अगर आप समय नहीं दोगे तो मत आओ यार, जितना भी पैसा है ना यहाँ स्टॉप लॉस नहीं होता है, यहाँ पर आपके लाखों रुपए जीरो हो जाएंगे, पता भी नहीं चलेगा आपको, ठीक है। और फिर जब जीरो होने लगेंगे तो आप सोचेंगे अरे यार ये तो पूरा ही ख़त्म नहीं हो जाए, चलो बेच देता हूँ। और यही गलती हमने भी शुरुआत में करी थी और लॉस उठाया था। फिर हमें समझ में आया कि मार्केट में ऐसा ऐसे नहीं खेला जा सकता है, ठीक है। आपको पैनिक होना नहीं पड़ेगा, आपको भले ही वो जीरो हो जाए निकल जाना, लेकिन कभी भी मार्केट से लॉस में मत निकलना। ये मार्केट की एक खासियत है, ये एक रामबाण अस्त्र है जो मैं आपको दे रहा हूँ, रियल बता रहा हूँ कि मार्केट से लॉस में कभी निकलना ही मत, भले वो पैसा फिर जीरो हो जाए, क्योंकि मार्केट में देखने में आया है, हमने भी एनालाइज किया है और हमने भी ये गलती करी है, वही गलती आप ना करो इसलिए मैं बता रहा हूँ। मार्केट आपको लगेगा कि यार अब तो बहुत ख़त्म हो गया पैसा, चलो बेच देता हूँ, थोड़ा बहुत आया वही रख लेता हूँ, पता नहीं ये भी ख़त्म हो जाएगा, तो आपको मार्केट बोलेगा कि बेच दे बेच दे, बस वही गलती नहीं करना है, आपको होल्ड करना है, वो पैसा रिकवर हो जाएगा। क्योंकि मार्केट एक लॉन्ग टर्म के पॉइंट व्यू से अगर आप सोचो ना तो मार्केट रिकवरी के लिए आता है। हाँ ये अलग बात है कि आपने ऐसा पैसा लगा दिया जो आपको ज़रूरत है, फिर आप कह रहे हो अरे यार बेच देता हूँ, पैसे की अब तो आवश्यकता है, तो फिर वो बात ही अलग हो गई, आप तो भले फिर प्रॉफिट में हो लॉस में हो, बेचोगे बेचोगे। दूसरी एक बड़ी गलती यहाँ पर टारगेट को लेकर भी कुछ लोग करते हैं। जब टारगेट उनका बढ़ता है ना, प्रॉफिट होता रहता है, तो वो कहता है अरे यार बहुत हो गया प्रॉफिट, बुक कर लेता हूँ बुक कर लेता हूँ, कहीं लॉस नहीं होने लग जाए, और वो प्रॉफिट बुक कर लेता है। अब जब मार्केट बढ़ रहा था उस बीच आप निकल लिए, और जब मार्केट घट रहा था तब आप निकल नहीं रहे, तो उल्टी गलती, उल्टा काम नहीं करना है, हमेशा सीधा काम करना है। मार्केट बढ़े तो उसको बढ़ने दो जब तक कि आपको ऐसी कोई सी बड़ी न्यूज़ नहीं लगे कि मार्केट यहाँ से गिरेगा, तब तक कुछ नहीं करना है। जैसे कि मैं एक उदाहरण दूँ, पेपे के साथ यही हुआ था। पेपे में एक टाइम ऐसी बढ़त बनी थी, लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर दिया। पिछले सात आठ दिन दस दिन से मार्केट डमाडोल की स्थिति में है, मार्केट डाउन ही डाउन चल रहा है। तो यही स्थिति है कि यार इस टाइप से स्थितियों में हमें नहीं रहना चाहिए, ठीक है। हालांकि आप देखो पेपे गिर रहा था और अचानक से 24 घंटे में 9% शायद बढ़ गया, पता नहीं है डेटा ही गलत आ रहा है, कई बार कॉइन मार्केट कैप भी डेटा गलत बता देता है, वैसे सही है, बड़ा है मार्केट। तो यही स्थिति निर्मित होती है। तो थोड़ा सा पैनिक के साथ सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचो, सब कुछ स्थिति क्लियर होती है, अच्छे से होती है। आप देखिए मार्केट कैसे गिर रहा था गिर रहा था और अचानक से 9% बढ़ गया। और ये 9% कब बढ़ा है पता? ये 9% ऐसा बढ़ा है जब सीपीआई डेटा आ जाना है, सीपीआई डेटा रिलीज़ होना है, और इस बीच ये पेपे का प्राइस बढ़ गया। अब किसी ने एक्सपेक्ट किया था कि जब पूरा मार्केट गिरेगा तो पेपे अचानक से बढ़ जाएगा, यहाँ तक कि पूरा क्रिप्टो मार्केट ही मीम टोकन तक गिर रहे थे। तो यही बड़े प्लेयर्स का खेल है। अब किसी ने बड़ी मात्रा में यहाँ पर बाइंग ली है तो आप देखो मार्केट में दो जगह, एक जगह यहाँ व्हील्स ने बाइंग ली होगी, अचानक से मार्केट को यहाँ ले गए, फिर यहाँ पर ली, यहाँ पर ले गए। अब ये जो स्थिति दिख रही ना, ये छोटे इन्वेस्टर हैं, छोटे छोटे घुस रहे हैं, अब छोटे छोटे इसमें आ रहे हैं। अब मार्केट को फिर ये गिरा देंगे, जैसे यहाँ पर इस टाइप से अप एंड डाउन करवाते रहे मार्केट को, और यहाँ से फिर स्थिति को ये नीचे डमाडोल कर देंगे। तो यही स्थिति, यही गलती अगर हम करेंगे तो हमारे साथ भी यही होना है। तो स्थितियों को समझना और उसके हिसाब से आगे बढ़ना क्रिप्टो मार्केट में ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आपने ये सीख लिया तो किंग हो आप फिर मार्केट के, और अगर नहीं सीखा तो लॉस तो होना ही है।
और बनाते रहो लॉस, उसके साथ कुछ भी नहीं होगा। तो ऐसे ट्रेडर, ऐसे Holders बर्बाद हो रहे हैं यहाँ पर। अगर आप सही से मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट के साथ चलोगे तो कभी बर्बाद नहीं होगे। तो I hope यार वीडियो एंजॉय किया होगा। मिलते हैं किसी और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। और साथ ही चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना। अपना ओपिनियन कमेंट्स में ज़रूर लिखना कि क्या चल रहा है, क्यों बर्बाद हो रहे हैं ट्रेडर, और आपने क्या ऐसी गलती करी है अभी तक, कमेंट्स में ज़रूर लिखना। गुड बाय, नमस्कार।